नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Bike Repairing चैनल में और आज मैं रिव्यू करने वाला हूं Bajaj Pulsar NS 125cc की के बारे में। तो 125 सीसी मतलब 124.4 cc air cooled engine के साथ आप लोगों को ये मिलती है और डिफरेंट टाइप्स के स्पेसिफिकेशन इसमें मिलते हैं। डिस्प्लेसमेंट 124.4 सीसी है और माइलेज 64.75 किलोमीटर पर लीटर है। और अगर आप लोग देखें तो इसका आउटलुक देखिए, चेचिस कैसा आप लोगों को सामने से दिखाई दे रहा है और व्हील्स आप लोग देख सकते हैं। अगर हम लोग रियर ब्रेक और फ्रंट ब्रेक की बात करें तो फ्रंट ब्रेक जो है वो डिस्क के साथ है और रियर ब्रेक जो है वो ड्रम के साथ है। फ्यूल कैपेसिटी ट्वेल्व लीटर की आप लोगों को इसकी ये जो टंकी है जिसमें फ्यूल डलता है वो ट्वेल्व लीटर की आप लोगों को मिलती है। बॉडी टाइप आप लोगों को sports bike का लुक जो है वो देखने को मिलेगा, क्योंकि आगे से देखिए जो लुक देखने को मिल रहा है वो sports bike का है। तो कहीं से भी अगर आप लोग देखेंगे तो मुझे तो बहुत ज़्यादा अच्छी लगी है ये बाइक और मैं भी ख़रीदने वाला भी हूँ। तो एलईडी टेल लाइट अगर हम लोग देखें तो यस, ओडोमीटर डिजिटल है और फ्यूल इंजन जो है वो यस है। इसमें फ्यूल इंजन जो है फ्यूल गैस जो मिलता है। स्पेडोमीटर आप लोग देखें तो डिजिटल मिलेगा, ट्रिप मीटर देखें तो डिजिटल मिलेगा और टैकोमीटर आप लोग एनालॉग मिलेगा आप लोगों को। टैकोमीटर जो है वो एनालॉग है। तो देखिए डिस्क ब्रेक जो है आप लोगों को आगे के व्हील में मैं दिखा देता हूँ, आगे के व्हील में आप लोगों को डिस्क ब्रेक मिलते हैं, ठीक है। तो डिफरेंट टाइप्स के हैं। इंजन टाइप फोर स्ट्रोक मैंने बता दिया आप लोगों को, टू वॉल्व के साथ है, एयर कूल्ड है, बी एस सिक्स आप लोगों को मिलती है, D T S I engine जैसा कि ऑलवेज आप लोगों को मिलता है। मैक्सिमम पावर इसमें eleven point ninety nine P S पर eighty five hundred R P M के साथ मिलता है। मैक्सिमम टॉर्क आप लोगों को मिलता है इलेवन न्यूटन मीटर पर सेवन थाउजेंड आर पी एम के साथ। नंबर सिलेंडर जो है उसमें एक है और वाल्व पर सिलेंडर इसमें दो आप लोगों को मिलते हैं। गियर बॉक्स पाँच हैं, पाँच गियर बॉक्स आप लोगों को मिलता है। तो डिस्क ब्रेक के आगे आप लोगों को देखा ही जा रहा है कि, और लुक भी आप लोगों को देखने को मिल रहा है। दो कलर आप लोगों को इसमें देखने को मिल रहे हैं। आगे से जो स्पोर्ट्स का जो लुक दे रहे हैं वो आप लोगों को मेटलिक जो रेड आता है वो शानदार कलर मुझे लग रहा है एज़ कंपेयर टू ब्लू। तो क्योंकि अगर आप लोग इस पर हाथ लगा के भी देखेंगे तो आप लोगों को एक शानदार जो है वो लुक देखने को मिलेगा। और इसमें आप लोगों को आरपीएम का जो है एक मीटर, अगर आप लोग ध्यान से मीटर को देखेंगे तो फ्यूल टैंक मैंने आप लोगों को बता दी कि 12 लीटर की फ्यूल टैंक आप लोगों को मिलती है। और सीट कंफर्टेबल अगर आप लोग देखें तो मुझे तो बहुत अच्छी लगी है सीट कंफर्टेबल, यानी कि अगर जो ड्राइव करेगा इस मोटर बाइक को तो उसे अलग ही लुक जो है देखने को मिलेगा। तो ये मीटर आप लोगों के सामने है और दो अलग बटन आप लोगों को मिले हैं और एक आरपीएम का भी बटन आप लोगों को मिला है जिसमें आप लोगों को साफ-साफ दिखाई दे रहा है आरपीएम का। ये देखिए दो बटन आप लोगों को एडजस्टमेंट के मिले हैं। तो बी एस सिक्स बाइक है जैसा कि आप लोगों को पता है, और बोर 52 का है, इसमें 52 मिलीमीटर का है। स्पेडोमीटर डिजिटल है, टैकोमीटर एनालॉग ऐसा जैसा कि आप लोगों को दिखाई दे रहा है। पास स्विच जो है वो यस है, इसमें है पास स्विच, और पैसेंजर फॉरेस्ट भी इसमें आप लोगों को मिलता है।
फीचर्स एंड सेफ्टी की बात करें तो स्पेडोमीटर डिजिटल जैसे कि आप लोगों को मिलता है। तो ऑल अगर हम लोग टायर एंड ब्रेक्स की बात करें, सिर्फ टायर एंड ब्रेक्स की, तो ट्यूबलेस टायर है इसमें, आप लोगों को ट्यूबलेस मिलता है, बहुत अच्छा ट्यूबलेस वाला जो चीज़ है तो वो तो मिलना ही चाहिए। और व्हील टाइप एलोय है इसमें, और रियर ब्रेक जैसा कि मैंने कहा ड्रम के साथ है। टायर साइज़ अगर हम लोग देखें तो 80 बाई हंड्रेड का है, 17 रियर के साथ आप लोगों को टायर के फीचर्स मिलते हैं। और इलेक्ट्रिकल्स अगर हम लोग देखें तो एलईडी टेल लाइट्स इसमें है, बैटरी टाइप जो है वो एमएफ है, बैटरी कैपेसिटी 12 वोल्ट की बैटरी आप लोगों को इसमें मिलती है। हेडलाइट आप लोगों की हेलोजन मिलेगी और टेल लाइट आप लोगों को एलईडी मिलेगी, ठीक है। तो ये देखिए टेल लाइट जो है वो आप लोगों को एलईडीज़ मिलती हैं और आप लोगों को हेडलाइट जो है वो हेलोजन ही मिलेगी, ठीक है। एलईडी टेल लाइट्स में आप लोगों को मिलती है। बैटरी टाइप जैसे कि मैंने बता दिया एमएफ के साथ है। चेस्टिस और सस्पेंशन अगर हम लोग देखें तो फ्रंट सस्पेंशन इसमें टेलीस्कोपिक है और रियर सस्पेंशन इसमें मोनोशॉक्स है। तो अगर आप लोग देखें सस्पेंशन बीच में जो रोड सी डली हुई है, आप लोग स्प्रिंग जिसको हम लोग बोलते हैं, अगर वो आप लोग देखें ध्यान से तो मैं आप लोगों को दिखा दूंगा कि वो जो सस्पेंशन है वो अच्छा शानदार है। टेलीस्कोपिक जो फ्रंट सस्पेंशन है वो टेलीस्कोपिक है, आगे से अगर आप लोग देखें तो। बॉडी टाइप sports bike है जैसे कि आप लोगों को पता ही है। चार्जिंग की बात करें तो चार्जिंग एट होम नो, इसमें कोई भी चार्जिंग का वाला नहीं है, चार्जिंग की कोई भी फीचर्स जो है इसमें नहीं मिलेगी आप लोगों को। माइलेज परफॉर्मेंस देखें तो टॉप स्पीड जो है वो one zero three point two nine kilometre per hour की स्पाइस से नापी गई है, मतलब 103 किलोमीटर पर हावर्स। तो आप लोग देख सकते हैं इस बाइक को। ये जो आउटलुक आउटर लुक जो है इसमें दो कलर आप लोगों को मिल रहे हैं स्पोर्ट्स के रूप में, ब्लू एंड रेड, और ज़्यादा लुभावना रेड आप लोगों को लगेगा। ये कुछ फ्यूल का है जो आप लोगों को एक्स्ट्रा मिलता है इसमें, जो साइलेंसर्स जो होता है वो अलग ही लुक जो है इसमें देखने को मिल रहा है। तो 125 एन एस जो है मुझे तो अच्छी लगी है, और ऑन रोड प्राइस आप लोग इसे पास के शोरूम से देख सकते हैं, वहाँ पर आप लोग देख सकते हैं तकरीबन ninety eight thousand two hundred thirty four rupees के आप लोगों को ये मिलेगी, मतलब तकरीबन एक लाख रुपए आप लोग कंसिडर करके चलें। तो ये बाइक है और ex showroom Delhi ninety eight thousand two hundred thirty five rupees इसकी प्राइस है। तो I think आप लोगों को जो भी पूछना है वो पूछ सकते हैं इस बाइक के बारे में, मैं आप लोगों को ज़रूर बताऊंगा। जो भी फीचर्स आप लोगों को चाहिए कि इस बाइक में क्या नहीं है क्या है, वो सभी के बारे में हम लोग बात करेंगे। तो चलिए कमेंट कीजिए और पूछिए मुझसे कि कौन-कौन से फीचर्स जो है और भी आप लोगों को इसके बारे में पूछने हैं। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।